नमस्ते बच्चों, ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। देखो, हमने सिक्स क्लास का आपको पहला पार्ट पढ़ा चुके हैं। आज हम सिक्स क्लास का दूसरा लेसन चालू करेंगे। आपका देखो हिंदी बसंत भाग एक का है, पार्ट दो, जिसका नाम है बचपन। ये एक कहानी है। देखो, बचपन सभी के जीवन का एक हिस्सा होता है। हम सभी ने भी बचपन जिया है। उसी प्रकार इस लेखिका लेखिका ने भी अपने बचपन की कहानी इस पाठ में बताई है। ठीक है। देखो, जिस प्रकार हम बचपन में मस्ती करते हैं, शोर शराबा करते हैं, उछल कूद करते हैं, वह भाई बहनों से झगड़ा करते हैं, है ना, और हमें नई नई चीज़ें, रंग बिरंगी चीज़ें बहुत पसंद आती है। उसी प्रकार इसमें लेखिका ने भी बताया है कि कि मुझे बचपन में रंग बिरंगी कपड़े पहनना बहुत अच्छा लगता था और अपने बचपन में उन्होंने उनको नई नई टोपियाँ पहनना, रंग बिरंगी टोपियाँ पहनना बहुत अच्छा लगता था, है ना। और वह उनका परिवार शिमला में रहता था। उन्होंने वहाँ पर अपने छोटे भाई के साथ अपना बचपन बिताया और उन्होंने देखो आप, उनकी आंखें बचपन में ही कमज़ोर हो गई थी, इसलिए उनके बचपन में ही चश्मा लग गया था। उनको अपने जूतों पॉलिश जूते पॉलिश करना बहुत अच्छा लगता था। ठीक है, ऐसे ही उनको अपने फ्रॉक की नई नई डिज़ाइनें सभी सब कुछ बहुत ही अच्छी तरीके से याद था। तो देखिए, हम इस लेसन में आज उनके बचपन की कहानी पढ़ते हैं। उन्होंने अपने बचपन में क्या क्या उनको पसंद था। ठीक है, तो आज अपन इस इस कहानी को शुरू करते हैं। देखिए, इसमें कृष्णा इसने इसमें कृष्णा साप्ती ने कहा कि मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊंगी, यानी मैं तुम्हें अपने बचपन की कहानी बताती हूँ। मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दीदी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी हो सकती हूँ, बड़ी बुआ भी और बड़ी मौसी भी। परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर पुकारते हैं। मतलब मैं इतनी बड़ी हूँ कि मैं तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ, तुम्हारी नानी भी, तुम्हारी मौसी भी। परिवार में मुझे सभी जीजी कहकर बुलाते हैं क्योंकि मैं सभी में सभी से बड़ी हूँ। हाँ, मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ, शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी, यानी पिछली शताब्दी में माने मतलब बहुत समय पहले पैदा हुई थी। मेरे पहनने ओढ़ने में काफ़ी बदलाव आए हैं। उस समय मेरे पहनने ओढ़ने में बहुत बदलाव आए हैं। मैंने पहनने ओढ़ने में हमारे पहनने ओढ़ने में बहुत बदलाव आया है। पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती थी, नीले, जामुनी, ग्रे, काला और चॉकलेटी आदि कलर मुझे बहुत पसंद थे। अब मैं मैंने मन में कुछ ऐसा करती हूँ कि सफ़ेद पहनूँ, गहरे नहीं, हल्के रंग। मतलब बचपन में तो मैं बहुत सभी तरह के कपड़े पहनना पसंद करती थी, लेकिन जब अब मैं मैं सोचती हूँ कि या तो सफ़ेद पहनो या गहरे रंग के पहनो या हल्के रंग के पहनो। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी। पहले फ्रॉक, फिर नीकर, वाकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे और अब चूड़ीदार घेरदार कुर्ते। मैंने अपने जीवन में बहुत सारे बहुत तरह की पोशाक पहनी थी। फ्रॉक है, नेकर है, वाकर है, स्कर्ट, लहंगे और गरारे और अब चूड़ीदार कुर्ता और चूड़ीदार पजामा और घेरदार कुर्ता। ठीक है, अब देखिए आगे, बचपन की कुछ फ्रॉक तो मुझे आज भी याद है। हल्की नीली और पीली धारी वाली फ्रॉक, गोल कॉलर और बाजू पर गोल कफ, एक हल्के गुलाबी रंग का बारीक चुन्नटों वाला घेरदार फ्रॉक, नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल माने झल्लरदार फ्रॉक। फ्रिल का मतलब होता है झल्लरदार फ्रॉक। उसके बाद देखिए आप, उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इतराते रंग बिरंगे रिबन का चलन था। उस समय मैं फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल रखती थी और बालों में रंग बिरंगे रिबन बांधती थी। लेमन कलर का बड़े प्लोटो वाला गन फ्रॉक जिसके नीचे फर टकी थी। लेमन कलर का जो है नींबू कलर का है ना, वो वाला फ्रॉक जिसके नीचे झलर टकी हुई थी। दो ट्यूनिक भी याद है, एक चॉकलेट रंग का और अंदर की कोटी प्याजी, दूसरा ग्रे और उसके साथ सफ़ेद कोटी। इसके आगे देखिए आप, मुझे अपने मोजे और स्कर्टिंग भी याद है। बचपन में हमें अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे। हम नौकर या नौकरानी को नहीं दिए नहीं देते थे, इसकी सख्त मनाही थी। मतलब हमें अपना काम स्वयं करना था, हम नौकर या नौकरानी से अपना काम नहीं करवाते, इसकी हमें सख्त मना कर रखा था। मतलब हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगते थे। हम सब बच्चे संडे को, जो अभी इतवार को, इसी कार्य में लगे रहते थे। धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके उनको चमकाते थे। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती थी। सरवर मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। हालांकि अब नई नई किस्म के शूज़ आ चुके हैं। मुझे आज भी बूट पॉलिश यानी जूते पॉलिश करना बहुत अच्छा लगता है। और आज तो आजकल तो नए नए तरह के जूते आने लग गए हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह है। मतलब यही कहना होगा कि मुझे अभी पहले से ये बहुत आरामदायक है। हमें नए नए जूते मिलते, उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता। हम जैसे ही नए नए जूते लाते थे तो हमारे पैरों में छाले पड़ जाते थे, तो हमें उसका उसका इलाज शुरू कर देते। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते। जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फ़र्क हो चुका है। हाँ, अगर हम लोग कहीं जाते तो पहले हमारे पास रुई रखते, क्योंकि जूते में हम जूते के अंदर मोजा पहनते, फिर उसके अंदर हम रुई रखते, जिससे हमारे पैरों में छाले नहीं होते। हमारा बचपन और तुम्हारे बचपन में तो बहुत ही अंतर है। हम शनिचर को हमें आंवली आविल ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता। यह एक मुश्किल काम था। शनिचर को सुबह से ही नाक में इसकी गंध आने लगती थी। छोटे शीशे के गिलास जिन पर ठीक खुराक के लिए निशान पड़े रहते, उन्हें देखते ही मितली होने लगती थी। मुझे आज भी लगता है कि अगर हम ना तो पीते वह शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था। अगर हम शनिवारी वह शनिवार के दिन पीने वाली दवा नहीं पीते तो हमारा ज़्यादा कुछ नहीं बिगड़ता, हमारे कोई कुछ नुकसान नहीं होता, सेहत भी हमेशा ठीक रहती। तो मैं बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी है। आज मैं तुम्हें बताती हूँ कि हमारे समय में और तुम्हारे समय में कितनी दूरी है। बचपन की दिलचस्पियाँ भी हमारी बदल गई है। हमारे बचपन में जो हमें चीज़ें पसंद थी वह भी हमारी बदल चुकी है। याद रहे, उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। हमारे बचपन की कुल्फ़ी आइसक्रीम हो गई थी, कचौरी समोसा आज पेटीज में बदल गए हैं। पहले कच हम सब कचौरी समोसा और पिल्स वगैरह खाते थे, तो आज ये सब चीज़ें पेटीज में बदल गई। शहतूत और फालसे और खसखस के शरबत को पेप्सी में बदल गए। फालसे और शहतूत के जो शरबत थे वो आज कोको कोला और पेप्सी में बदल गए हैं। उन दिनों कोक नहीं, लेमनेड विम्टो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली में बड़े बड़े बच्चों को वेगर्स और डेविस को रेस्तरा की चॉकलेट और पेस्ट्री मज़ा देने वाली होती थी। हम भाई बहनों की ड्यूटी लगती शिमला माल से ब्राउन ब्रेड लाने की। हम दोनों भाई बहनों की ड्यूटी यही रहती कि हम लोग शिमला मॉल से ब्राउन ब्रेड लाएं। हमारा घर मॉल से दूर नहीं था, एक छोटी सी चढ़ाई और गिरजा मैदान पहुंच जाते। वहां से एक उतराई उतरते और माल पर जाते। कंफेक्शनरी काउंटर पर इस तरह तरह की पेस्ट्री और चॉकलेट की खुशबू मनभानी होती थी। मतलब वो वहाँ पर उस काउंटर पर तरह तरह की चो चॉकलेट पेस्ट्री वगैरह की खुशबू बहुत ही मनभावन, मन को पसंद करने वाली होती थी।
हमें हफ्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। हम सभी को हफ्ते में एक एक बार ही चॉकलेट खरीदने की छूट दी जाती थी। सबसे पहले मेरे पास ही चॉकलेट कॉफ़ी का स्टॉक रहता था। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चौकी चॉकलेट और टॉफ़ी का स्टॉक रहता था, क्योंकि मैं ज़्यादातर इकट्ठी करके रख ली थी, है ना। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी ना खाती थी। उस चॉकलेट को लेकर मैं खड़े खड़े कभी भी नहीं खाती थी। घर पर लौट कर साइड बोर्ड पर रख देती और रात को खाने के बाद बिस्तर में लेटकर उसे खाती थी। मैं उसको रास्ते में कभी भी नहीं खाती थी। मैं उसको घर पर लेकर आती थी, फिर रात को खाना खाने के बाद उसको अपने बिस्तर पर लेटकर खाती थी, वो उसका आनंद लेती थी। इससे उसके बाद देखिए आप, शिमला के काफल भी बहुत याद आते हैं, खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रसभरी कसमल, सोचकर ही मुंह में पानी आया। चेनस्ट एक और गजब की चीज़ है, आग पर भुने जाते और उसके छिलके उतारकर मुंह में रख लिए जाते। चने जोर गरम और अनार का चूर्ण। हाँ, चने जोर गरम की पुड़िया तो तब भी थी और आज नज़र नहीं आती है। पुराने कागजों से बनी हुई इस पुड़िया में नीरा का हाथ कम नीरा का हाथ कमाले, नीचे से तिरछी लपेटते हुए ऊपर से चौड़ी चने आसानी से हथेली पर पहुंच जाते थे। मतलब वो उसके इस तरीके से पलटते थे तिकोनी, जो ऊपर से चौड़ी रहती थी और नीचे से तिकोनी रहती थी। जब हम उसको हाथ में लेते थे तो वो आसानी से आ जाते थे। इसके बाद देखिए आप, एक वक्त था जब हम फिल्म का गाना चना जोर गरम बाबू में लाया मज़ेदार चना जोर गरम, उन दिनों स्कूल के हर बच्चे को आता था। जो फिल्म का एक गाना है चना जोर गरम बाबू मैं मज़ेदार लाया हूँ, यह गाना सभी बच्चों के मन को भाता था और सभी बच्चों को, स्कूल के सभी बच्चों को ये गाना याद था। कुछ बच्चे पुड़िया पर तेज मसाला भड़काते थे और पूरा गिरजा मैदान घूमने तक यह पुड़िया चलती रहती थी। बहुत से बच्चे तो उस पुड़िया में बहुत मसाला तेज कर देते थे और वह गिरजा मैदान में यानी मैदान में घूमते हुए खाते थे, तो वह पुड़िया चलती थी जब तक। एक एक चना पपड़ी पापड़ी मुंह में डालने और कदम उठाने में एक खासी ले रफ्तार थी। एक एक चना मुंह में डालते जाते और कदम उठाने के साथ ही यह रफ्तार धीरे धीरे चलते रहते। छूटपन में हमने शिमला रिज पर बहुत मज़े किए, घोड़ों की सवारी की। शिमला के हर बच्चे को कभी ना कभी यह मौका मिल ही जाता था। बचपन में हमने शिमला रिज पर बहुत ही मज़े किए थे, घोड़ों की सवारी की और शिमला के बच, हर बच्चे को कभी ना कभी यह मौका दिया जाता था। इसके आगे आप देखिए, हम जाने क्यों घोड़े को कुछ कमतर समझते, उन पर हंसते थे। ननियाल घोड़े खूब हष्टपुष्ट और खूबसूरत, उनकी बात फिर भी। देखिए वहाँ पर हम सब जाने को घोड़े में कुछ कतराते और समझते और उन पर हंसते थे। ननियाल में यानी अपने ना, मामा नाना मामा के यहाँ पर घोड़े खूब हष्टपुष्ट मजबूत होते और सुंदर होते थे। ठीक है, आज का लेसन यही समाप्त करते हैं। इसके बाद हम कल आपको इसके आगे का लेसन मंडे को पढ़ाएंगे। ठीक है, आप यहाँ तक का इस लेसन को पढ़ना। आज समाप्त।